हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपके सामने बहुत ही अच्छी टेस्टी हेल्दी starter की recipe शेयर करने जा रही हूँ, जिसके लिए मैंने ले लिए हैं कुछ palak के पत्ते। palak के पत्तों को अच्छे से मैंने धो करके साफ़ कर लिया है। ये देखिए, सात से आठ पत्ते हैं कुछ ये ऐसे ही, सौ ग्राम के आसपास होंगे। तो चलिए इनको अब आगे रेसिपी में बढ़ते हैं और एक ले लेंगे मिक्सर जार, तो उनमें मैं इन सभी पत्तों को डाल लेती हूँ। और चलिए इनको पत्तों को डाल लिया है। अब इसमें डाल देना है दो आइस क्यूब, तो दो आइस क्यूब मैंने डाल दिए हैं और थोड़ा सा एक रिफाइंड ऑयल एक चम्मच डाल दिया है। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, कलर मेंटेन रहेगा हमारी palak का, एज it is हरा रहेगा। तो देखिए मैंने इसको पेस्ट बना लिया है। चलिए इसको साइड में रख देते हैं एक तरफ, आगे की प्रिपरेशन करते हैं। ये मैंने ले लिए हैं कुछ आलू, ये छोटे साइज़ के आलू हैं तो पाँच छः आलू मैंने ले लिए हैं। अगर बड़े आलू हों तो दो आलू आप ले सकते हैं। और इनको एक कद्दूकस से घिस लेंगे। आलू को घिस के लेंगे इसलिए क्योंकि फ्रेंड कोई भी इसमें गांठ वगैरह नहीं रहनी चाहिए, एकदम स्मूथ पेस्ट हमें चाहिए आलू का। आप चाहें तो मैशर से भी कर सकते हैं। अब इसको मैंने तैयार कर लिया है, देखिए बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बनकर रेडी हो गया है ये। अब चलिए इसमें कुछ मसाले डालने होंगे। सबसे पहले हमें डालना है कटी हुई प्याज। मैंने बारीक चॉप की हुई प्याज ली है, बिल्कुल बारीक चॉपर से चॉप कर लीजिएगा। और डाल देंगे सादा नमक, तो नमक डाल दिया है इसमें। अब कुटी हुई लाल मिर्च यानी चिली फ्लेक्स डाल देंगे। अब इसमें डाल देंगे अमचूर पाउडर एक चम्मच के लगभग, इससे बहुत अच्छा चटपटा टेस्ट आएगा। ये मैं ऑर्गेनो डाल रही हूँ, ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आपके पास हो तो डाल दें, वरना आप मैगी मसाला वगैरह भी डाल सकते हैं। ये कुटी हुई काली मिर्च है आधा चम्मच, वो मैंने इसमें डाल दी है। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए चलाएंगे। तो चलिए आपस में इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं बिल्कुल आलू के साथ में। फ्रेंड्स ये रेसिपी बहुत ही हेल्दी है, तो इसको ज़रूर आप लोग ट्राई करिएगा। अब इसमें मैं कटा हुआ हरा धनिया डाल दे रही हूँ। हरा धनिया डाल के भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसको एक तरफ साइड में रख देते हैं। अब ले लेते हैं एक बड़ा बर्तन। तो चलिए इसमें एक कप गेहूं का आटा डाल लेंगे, एक कप या एक कटोरी जो भी कह लीजिए। अब इसमें जो palak का पेस्ट बनाया था वो डाल देंगे। देखिए पूरा पेस्ट मैंने डाल दिया, इसमें पानी नहीं डालना है बिल्कुल भी। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे थोड़ा सा और इसमें एक चम्मच के आसपास रिफाइंड ऑयल डाल देंगे। तो चलिए सभी को मिक्स करते हुए इसको गूँथ लेते हैं। इसका एक डो बनाना है, सख्त डो, पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे, उसी palak की प्यूरी से ही गूँथ के ये फ्रेंड तैयार हो गया है। देख लीजिए ये डो बनकर एकदम रेडी हो गया। इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे रख देते हैं। चलिए अब आगे प्रिपरेशन कर लेते हैं। ये जो आलू का बैटर बनाया था फ्रेंड, इस पर थोड़ा सा कश्मीरी मिर्च पाउडर भी डाल लेंगे, इससे थोड़ा कलर इन्हेंस हो जाएगा, देखिए, और चटपटापन भी आ जाएगा। ठीक है, आप कम चटपटा खाते हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। चलिए अभी जो डो बनाया था palak और आटे का, तो इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे।
दो पार्ट में मैंने डिवाइड कर लिया। अब इस पर सूखा आटा डस्ट करते हुए इसको बेल लेंगे अच्छे से। चपाती की तरह बिल्कुल बेलना है इसे फ्रेंड्स, पतला ही बेलना है, मोटा नहीं बेलना है। देखिए आप इसकी थिकनेस देख लीजिए, चपाती की तरह मैंने बेला है, बस ऐसे ही बेलना है। चलिए अब इस पर टोमेटो केचप ले लेंगे एक से दो चम्मच। अब इसको स्प्रेड कर देंगे। आप चाहें तो पिज़्ज़ा, पास्ता सॉस या कोई और चटनी वगैरह जो आप खाना पसंद करते हैं वो भी लगा सकते हैं, या टोटली स्किप भी कर सकते हैं, उसके बगैर भी आप बना सकते हैं। अब इस पर मैंने फैला दिया टोमेटो केचप। तो ये जो आलू का मसाला बनाया है ना फ्रेंड, इसको डाल देंगे और इसको धीरे धीरे हाथ से फैलाएंगे। टोमेटो केचप लगा है तो थोड़ा सा फैलाने में प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन फ्रेंड्स फैल जाएगा बिल्कुल आराम से। तो देखिए मैंने पूरा फैला लिया है अच्छे से, पूरा देखिए अच्छे से पेस्ट लग गया। अब इसको एक साइड से उठाते हुए रोल करेंगे, बिल्कुल टाइटली रोल करना है। देखिए धीरे धीरे आराम से उठ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बिल्कुल आराम से बन रहा है। अब हल्का सा पुश देते हुए धीमे धीमे देखिए इसको रोल बनाइएगा। देखिए बिल्कुल आराम से बन रहा है। इसी तरह पूरा रोल मैंने बनाकर रेडी कर लिया है। ये देखिए इस तरह से रोल बन गया है। अभी दूसरा भी मैं जो डो था तो उस लोई को भी बेल लेती हूँ, उसी तरह से इसमें भी फैला दिया है। टोमेटो केचप लगाया पहले और आलू का मसाला फैला के रोल करते हुए इसको पूरा रोल कर लिया। देखिए टाइटली रोल करना है फ्रेंड, देखिए बड़े अच्छे से रोल बन जाता है। देखिए कुछ अच्छा बनाने की फ्रेंड थोड़ी तो मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन जिसका रिजल्ट आएगा बहुत ही गजब का आएगा। अब एक चलनी ले लेंगे, उसमें ऑयल ग्रीस करके अपने रोल को रख देंगे। चलिए आगे के स्टेप बढ़ते हैं। अब मैंने एक भगोने में पानी उबलने के लिए रख दिया था फ्रेंड्स, तो पाँच मिनट पानी उबलते हो गए हैं। अब इसमें ये रोल को रख देंगे और इनको स्टीम लगने देंगे। दस मिनट के लिए स्टीम करना है फ्रेंड, तो पूरे दस मिनट स्टीम इनको लगने देंगे। फ्रेंड दस मिनट बाद इनको चेक करेंगे, दस मिनट हो गए हैं पूरे। तो देखिए स्टीम अच्छे से आ गई है और ये अपने रोल पक गए हैं। एक बार चेक ज़रूर कर लेंगे। देखिए इसमें फोक डालकर चेक कर लेते हैं। देखिए बिल्कुल क्लियर है, कोई नाइफ़ या फोक से चेक कर लीजिए। अब इनको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे दस मिनट। तो देखिए अच्छे से ठंडा हो जाएगा तभी इनको कट करना है। तो मैंने पूरे दस मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था फ्रेंड। देखिए चलिए इनको मनचाहे आकार में कट कर लेते हैं। तो चलिए इन पीस को काट लेते हैं फटाफट से। ये देखिए कितने अच्छे बन के तैयार हो गए हैं फ्रेंड। बहुत ही हेल्दी नाश्ता है ये। एज़ इट इज़ इनको ऐसा ही खा सकते हैं आप किसी भी चटनी या चाय के साथ में। बहुत ही टेस्टी हेल्दी है, कोई भी इसमें तला भुना नहीं है। चलिए मैं थोड़ा सा क्रिस्पी बना रही हूँ, तो दूसरी तरह से भी आपको बना के दिखाती हूँ। पहले तो उसी तरह से आप नाश्ता खा सकते हैं। अब मैंने पैन में ऑयल चढ़ा दिया है और उसको अच्छे से गर्म होने पे सारे पीस उसमें डाल दिए हैं। जितने पीस एक बार में आ सके उतने ही डालिए। तो देखिए अच्छे से एक तरफ से उनको सिकने देंगे और फिर पलट लेंगे। जब एक तरफ से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे थोड़ी देर तभी उनको पलटेंगे और दूसरी तरफ से भी अच्छे से सेकेंगे।
तो चलिए लटते पलटते हुए इनको करारा कर लेते हैं, बिल्कुल क्रिस्प हो जाएंगे। बहुत ही यम्मी naastha है। या आप किसी भी छोटी मोटी party, birthday party, kitty party कभी भी starter बनाकर रेडी कर सकते हैं फ्रेंड्स, सबको बहुत पसंद आएगा। छोटी मोटी भूख पे भी बना सकते हैं, संडे स्पेशल डिश में भी बना सकते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, मस्ट ट्राई recipe है फ्रेंड्स ये। देखिए गर्मा गर्म starter बनके तैयार हो गया। गेहूं के आटे और palak से, घर के सामानों से बनी recipe है फ्रेंड्स। कुछ भी बाहर से नहीं लाना, जो रोज़ आप यूज़ करते हैं सामान, जो सब्जियां, उन्हीं से मैंने naastha रेडी किया है। साथ में खट्टी मीठी चटनी रख दी है, तो आप जो चटनी पसंद करते हो वो चटनी बनाकर रेडी कर लीजिए और उसके साथ ही इंजॉय करिए। बहुत ही टेस्टी, पूरी फैमिली को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला फ्रेंड्स। ये देखिए कितना करारा बना है। ये देखिए मैं आपको उठा के दिखा रही हूँ, इसके लेयर देखिए, बहुत ही टेस्टी और कलरफुल naastha बन के तैयार होता है। इसको डिप करिए सॉस और चटनी में और मज़े से इंजॉय करिए। फ्रेंड्स आज की recipe आपको बहुत पसंद आएगी, मुझे ऐसा लगता है। प्लीज़ अगर recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके ही जाएं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नई recipe को लेकर के। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।